चलिए दोस्तों, हम लोग Class 12 बोर्ड एग्जाम के पॉलिटी के sample paper के सेक्शन ए को देखते हैं। Number one, which of the statements about the princely states is incorrect? Incorrect कौन सा है आपको बताना है। Some of the princely states clearly wanted to become part of the Indian Union, ये तो सही है, तो ये आंसर नहीं होगा। कुछ कुछ प्रिंसली स्टेट तो अपने आप ही इंडियन यूनियन के पार्ट बनना चाहते थे। उसके बाद the Indian government was ready to give autonomy to some regions, ये भी सही है। उसके बाद first of all the ruler of Junagadh announce that the state has decided on independence, ये सही नहीं है, यानी कि ये आपका ऑप्शन हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जूनागढ़ के जो, अ, वहाँ के जो किंग थे या वहाँ के जो शासक थे वो बोले थे कि वो लोग पाकिस्तान के पार्ट बनना चाहते थे, चाहते हैं, तो इसलिए ये ऑटोनॉमी तो मतलब इंडिपेंडेंस तो नहीं होना चाहते थे, तो इसलिए ये हो जाएगा आपका ऑप्शन। उसके बाद princely states covered one third of the land area of British Indian empire, ये भी हो जाएगा आपका राइट। ठीक है, तो नंबर टू को देखते हैं। Dash acts as a think tank of the union government. In union government के इंडिया के थिंक टैंक कौन से हैं? इसका आंसर हो जाएगा नीति आयोग। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री को देखते हैं। Which set of the countries belong to the NATO group? NATO माने नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, तो यानी कि नॉर्थ अटलांटिक ओशन के साइड में जो सब, अ, कंट्रीज होंगे वही आएंगे इस ग्रुप में। देखिए कौन सा है, पोलैंड, ब्रिटेन, रोमानिया। ब्रिटेन तो हो जाएगा, लेकिन रोमानिया और पोलैंड दोनों ही, अ, नॉर्थ अटलांटिक के साइड में नहीं है। रोमानिया आ जाएगा आपका यूरोप के west side, sorry east side में, ओके, यानी कि एशिया के साइड में। और पोलैंड भी आपका, अ, लैंड लॉक्ड हो जाता है, तो मतलब ये अटलांटिक के साइड में नहीं आता है। उसके बाद USA, check Republic, France. USA और फ्रांस तो सही है, लेकिन चेक रिपब्लिक भी लैंड लॉक्ड है, तो यानी कि अटलांटिक के साइड में नहीं है। उसके बाद ब्रिटेन, फ्रांस, वेस्ट जर्मनी, ये हो जाएगा आपका सही आंसर, क्योंकि ब्रिटेन खुद एक आइलैंड है, फ्रांस भी, अ, नॉर्थ अटलांटिक के साइड में ही है, और वेस्ट जर्मनी यानी जर्मनी के वेस्ट साइड भी अटलांटिक के साइड में आता है, तो ये हो जाएगा आपका राइट आंसर। नंबर फोर देखते हैं, globalisation leads to each culture becoming, क्या हो जाता है ग्लोबलाइजेशन के साथ सारे cultures more different, more transparent, more distinctive, more different and distinctive. हाँ, ये हो जाएगा सही आंसर, बहुत ज़्यादा बदल जाता है। Which of the factors contributed to Pakistan's failure in building a stable democracy? क्यों पाकिस्तान एक स्टेबल डेमोक्रेसी नहीं बना पाया? डोमिनेंस ऑफ मिलिट्री, ये तो सही है, वहाँ पे मिलिट्री का डोमिनेंस होता है। डोमिनेंस ऑफ क्लर्जी, यानी कि जो धर्मगुरु टाइप के लोग होते हैं उन लोगों के डोमिनेंस, ये भी सही है। Dominance of land owning aristocracy, यानी कि जो लोगों के पास बहुत ज़्यादा you know, high status के लोग होते हैं वो लोग भी अपने आप को राजा टाइप का मानने लग जाते हैं, डोमिनेंस क्रिएट करते हैं, तो ये भी सही हो जाएगा, यानी कि ऑल ऑफ the above. ठीक है, उसके बाद Arab Spring began with, Arab Spring कहाँ पे स्टार्ट हुआ था? Russian revolution, Tunisian revolution, Egyptian revolution या सीरियन रिवॉल्यूशन? ये स्टार्ट हुआ था ट्यूनिशिया से, ठीक है। ट्यूनिशिया कहाँ पे आता है? अफ्रीका के नॉर्थ में। तो वहाँ से ही अरब रिवॉल्यूशन स्टार्ट हुआ था 2011 में। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए Aapki Manzil.